नमस्कार and welcome to TechAffairs. मैं हूं सूरज और आज के इस लेक्चर में हम बात करेंगे, अभी रिसेंटली Indian Astronomers की एक टीम ने इवॉल्व स्टार में Lithium की प्रचुरता के पीछे के रहस्य से पर्दा उठाया है। यानी कि कहने का मतलब इसकी जो मिस्ट्री थी काफ़ी सालों से जो साइंटिस्ट के लिए एक पहेली की तरह थी, इसे सॉल्व कर लिया गया है। इसके बारे में हम इस लेक्चर में डिटेल में डिस्कस करेंगे आखिर ये है क्या, है ना। साथ ही हम ये भी समझेंगे कि ये Lithium_Triangle होता क्या है, इसके बारे में हम इस लेक्चर में बात करेंगे। स्टार्ट करते हैं, उससे पहले कुछ आर्टिकल आप यहाँ पर देख सकते हैं। Mystery behind high abundance of lithium in some evolve star traced. Also यहाँ पर एक और साइंटिफिक मैगजीन है, उसका आर्टिकल आप यहाँ पर देख सकते हैं। The star power, how Indian astronomer discovered clue to lithium in star. Also Republic, uh, World का एक यहाँ पर आर्टिकल आप देख सकते हैं। देखिए अब इसके बारे में हम बात कर लेते हैं, न्यूज़ क्या थी। तो देखिए रिसेंटली वैज्ञानिकों ने कुछ डेवलपिंग Stars में यानी इवॉल्व स्टार में Lithium की प्रचुरता के पीछे के रहस्य का पता लगाया है। विकसित सितारों में Lithium की उपस्थिति हमेशा वैज्ञानिकों के लिए एक रहस्य बनी रही है, क्योंकि वैज्ञानिकों द्वारा विकसित मॉडल के मुताबिक इस तत्व को तारे के गर्म प्लाज्मा से नष्ट हो जाना चाहिए था, लेकिन ऐसा होता हुआ नहीं। और Lithium पृथ्वी पर मौजूद एक दुर्लभ तत्व है और rechargeable बैटरी का एक बहुत ही इम्पॉर्टेंट कंपोनेंट है, जिस वजह से ये काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। तो देखिए इसके बारे में हम समझ लेते हैं ये है क्या। फर्स्ट ऑफ ऑल ये अनुमान लगाया गया था कि Lithium उत्पादन हिंसक हीलियम कोर फ्लैश से जुड़ा हुआ है। साथ ही जो शोध हुआ है उसके अनुसार ये दो स्थिर हीलियम समस्थानिकों के बीच टकराव से जुड़ी परमाणु प्रक्रियाओं का एक सरल और संक्षिप्त अनुक्रम है, जिसके कारण एक स्थिर Lithium समस्थानिक बन गया है। सर्वेक्षण से यह भी पता चला है कि सभी सूर्य जैसे कम द्रव्यमान वाले सितारों में Lithium युक्त जाइंट की दुर्लभ उपस्थिति भी देखी गई है। अब हम बात कर लेते हैं Lithium के बारे में। देखिए ये एक तरीके का रासायनिक तत्व है, केमिकल एलिमेंट है, जिसका प्रतीक, जिसका सिंबल एल आई है, और यह एक नरम तथा चांदी के समान सफ़ेद धातु है। मानक परिस्थितियों में सबसे हल्की धातु है और सबसे हल्का ठोस तत्व भी, और यह अत्यधिक प्रतिक्रियाशील और ज्वलनशील है, अतः इसे खनिज तेल के रूप में स्टोर किया जाना चाहिए, जैसे सोडियम को किया जाता है। तो Lithium वाइट गोल्ड एक नया वाइट गोल्ड बन गया है, क्योंकि उच्च क्षमता वाली rechargeable बैटरी में उपयोग के कारण इसकी मांग तेज़ी से बढ़ रही है। और मैं आपको इसे पीरियोडिक टेबल में दिखाता हूँ कि ये कहाँ पर उपस्थित है। ये है पीरियोडिक टेबल ऑफ एलिमेंट। यहाँ पर आप देख सकते हैं सबसे पहले कौन है, हाइड्रोजन, और सेकंड पोजीशन पर है हीलियम, थर्ड पोजीशन पर आता है Lithium. Lithium का एटॉमिक नंबर यहाँ पर आप देख सकते हैं थर्ड, इसका एटॉमिक वेट और भी जितने इंपॉर्टेंट पॉइंट हैं सब इस टेबल में आप इस देख सकते हैं। और देखिए Lithium देखने में कुछ इस तरीके से होता है, कुछ इस तरीके से दिखाई देता है।
साथ ही उभरती वैश्विक Lithium मांग और बढ़ती कीमतों ने तथाकथित Lithium_Triangle, जिसमें अर्जेंटीना, बोलीविया और चिली के कुछ हिस्से शामिल हैं, इसके प्रति भी लोगों की रुचि इसने बढ़ा दी है। तो देखिए ये साउथ अमेरिका का मैप है, यहाँ पर आप देख सकते हैं कुछ एरिया बोलीविया का और कुछ एरिया चिली का, साथ ही कुछ एरिया अर्जेंट एरिया जो है अर्जेंटीना का शामिल है, जिससे बनता है हमारा Lithium_Triangle. और इसमें, इस Lithium_Triangle में ही सबसे अधिक मात्रा में, प्रचुर मात्रा में ये Lithium पाया जाता है, इसकी माइनिंग की जाती है। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यूयूनी लेक है यहाँ पर, और ये बोलीविया में स्थित है। चिली में स्थित है अटाकामा, और ओला, ओलारोस जो है अर्जेंटीना में स्थित है। इन तीनों लेक में इसकी माइनिंग की जाती है, जो कि सबसे प्रचुर मात्रा में यहाँ पर यह उपलब्ध है, और ये तीनों मिलकर बनाते हैं Lithium_Triangle. I am sure आपने गोल्डन क्रेसेंट के बारे में भी सुना होगा। अगर आपने सुना है तो आप कमेंट सेक्शन में बताइए कि आखिर ये गोल्डन क्रेसेंट है क्या। अब हम बात कर लेते हैं Lithium की एप्लीकेशन के बारे में। तो सबसे पहला इसका एप्लीकेशन थर्मोन्यूक्लियर रिएक्शंस में किया जाता है। तो Lithium धातु का अनुप्रयोग उपयोगी मिश्रित धातुओं को बनाने में, यानी इसके एलॉयज़ बनाने में किया जाता है। और इसका सबसे बढ़िया एग्जाम्पल है मोटर इंजन्स में सफ़ेद धातु की बियरिंग बनाने में, एल्यूमिनियम के साथ विमान के पुर्जे बनाने में तथा मैग्नीशियम के साथ आर्म प्ले, आर्म पिट प्लेट बनाने में किया जाता है। विद्युत रासायनिक सेल के निर्माण में तथा इलेक्ट्रिक व्हीकल्स के निर्माण में, ऑल्सो लैपटॉप आदि के निर्माण में Lithium एक इंपॉर्टेंट कंपोनेंट के रूप में उपयोग में लाया जाता है। तो सबसे अधिक स्थान जहाँ पर Lithium पाया जाता है तो सबसे पहला है चिली, जैसा कि मैंने आपको अभी मैप में दिखाया था चिली, उसके बाद ऑस्ट्रेलिया दूसरा सबसे बड़ा स्थान है जहाँ पर ये पाया जाता है, और थर्ड अर्जेंटीना। और इस ग्राफ के माध्यम से मैं आपको थोड़ा सा इसके बारे में बताता हूँ Lithium Abundance के बारे में, जो कि इवॉल्व स्टार में काफ़ी अधिक मात्रा में पाया गया है। तो देखिए होता क्या है, जैसे सन लाइक स्टार जो है, इस मैप के ग्राफ के माध्यम से आप प्रॉपर आराम से समझ सकते हैं। सन लाइक स्टार जो होता है वो कन्वर्ट करता है ना अपनी जो उसके अंदर न्यूक्लियर फ्यूजन रिएक्शन होती रहती है, उससे वो क्या करता है, अपने हाइड्रोजन को हीलियम में कन्वर्ट कन्वर्ट करता है। और एक टाइम ऐसा आता है कि जब हाइड्रोजन ख़त्म हो जाता है तो पूरा स्टार ठंडा पड़ जाता है और वो एक्सपैंड करके एक्सपैंड होता है और साथ ही ठंडा कर जाता है। Then उसके बाद जो उसमें Lithium होता है वो डिप्लीट हो जाता है और वो स्टार बन जाता है रेड जायंट स्टार। साथ ही इसके बाद होता क्या है, उसमें एक्सप्लोजन होता है उस स्टार में। एक्सप्लोजन के बाद एक नए स्टार का जो है जन्म होता है और वो Lithium रिच स्टार होता है, है ना। तो उसके बाद ये धीरे धीरे स्टार इवॉल्व करता है। Then helium in core is exhausted and helium and hydrogen are now burning in shells around inert core of carbon and oxygen. Lithium is depleted again due to mixing. तो I am sure आपको अब ये प्रॉपरली समझ में आ गया होगा इसके अधिकता के कारण का। नाउ अब हम बात कर लेते हैं Lithium की भारत में। तो देखिए, परमाणु खनिज निदेशालय यानी भारत के परमाणु ऊर्जा आयोग के तहत रिसर्चर्स ने हालिया सर्वेक्षणों में दक्षिण कर्नाटका के Mandya जिले में भूमि के एक छोटे से हिस्से में करीब 14,100 टन के Lithium भंडार की उपस्थिति का अनुमान लगाया है और साथ ही ये भारत की पहली Lithium भंडार साइट भी है। और मैं आपको इस मैप में दिखाता हूँ ये कहाँ पर उपस्थित है। तो देखिए, ये इंडिया का मैप है। मैप में आप यहाँ पर देख सकते हैं बेंगलुरु, बेंगलुरु के पास ही यहाँ देखिए Mandya, Mandya डिस्ट्रिक्ट है, यहाँ पर ये साइट खोजी गई है। नाउ आगे बढ़ते हैं, हम बात कर लेते हैं अदर पॉसिबल साइट्स की इन इंडिया ऑफ Lithium. तो देखिए, भारत में अन्य मौजूदा साइट्स की अगर हम बात करें तो देखिए राजस्थान में भी यह पाया जाता है, बिहार, आंध्र प्रदेश में मौजूद प्रमुख अभ्रक बेल्ट में ये पाया जाता है। साथ ही उड़ीसा, छत्तीसगढ़ में मौजूद पैगमाटाइट आग्नेय चट्टानें जिसे कहते हैं, उस बेल्ट में भी ये पाया जाता है। राजस्थान में सांभर, पचपदरा तथा गुजरात के कच्छ के रण का खारा या लवणीय जलकुंड इसके प्रमुख स्रोत हैं। देखिए, इससे रिलेटेड गवर्नमेंट इनिशिएटिव्स की अगर हम बात करें तो भारत ने सरकारी स्वामित्व वाली कंपनी खनिज विदेश इंडिया लिमिटेड के माध्यम से अर्जेंटीना, जहां विश्व में धातु का तीसरा सबसे बड़ा भंडार मौजूद है, इसमें संयुक्त रूप से Lithium की खोज करने के लिए अर्जेंटीना की एक कंपनी के साथ समझौते पर हस्ताक्षर किए हैं। खनिज विदेश इंडिया लिमिटेड का प्राथमिक कार्य विदेशों में विशिष्ट खनिज संपदा जैसे Lithium और कोबाल्ट आदि का अन्वेषण करना है। सो आई होप आपको चीज़ें समझ में आई होंगी। आपका अगर कोई डाउट है तो आप कमेंट के माध्यम से डिस्कस कर सकते हैं और आप पीडीएफ के लिए कनेक्ट कर सकते हैं आप मेरे टेलीग्राम चैनल पर, जहां पर आपको इस लेक्चर की पीडीएफ मिल जाएगी। साथ ही आप आ, मेरे इंस्टाग्राम और ट्विटर पर कनेक्ट करना ना भूलें, क्योंकि मैं आपको इस यहाँ पर डेली बेसिस पर साइंस एंड टेक की अपडेट प्रोवाइड करवाता रहता हूँ। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो इस वीडियो को लाइक ज़रूर करें, ऑल्सो शेयर ज़रूर करें। चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। सो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Thank you for watching this. Have a great day.